तपिल पाटिल जी, ती इश्वरिया जी, प्रने फुके जी, नाना पटोले जी, महादेवराव जानकर जी, बालो बहु धनोर कर जी, बी एल यादव जी, फिर्दोस मिर्दा जी, अभिजत वन्जारी जी, अशोक जीवतोले जी, वीर बहादूर महतो जी, सचिन राजूर कर जी, केशो मांसाकी जी, बी हनुमंत राओ जी, शब्बिर एहमत जी, साथी में श्री जाजूला गवड जी, राओ जी, सभी मंचासीन, महानुभाव और उपस्तित सभी बहन और भाईयों, आज विशेश रूप से मैं डॉक्टर बबन राओ जी तायवाडे, इनका अभिन करना चाहता हूँ, कि लगातार उन्होंने पुरे देश में, OBC समाज को, एक साथ लाकर, OBC समाज की एक मजबूत आवाज तयार की, और आज, हम देख रहे हैं कि सभागार में भी, देश के सभी राज्यों से लोग उपस्तित है, और जिन 22 मांगो को यहाँ पर रखा गया है, मैं आपको अश्वस्त करना चाहता हूँ, कि जितनी मेरी क्षमता है, उस क्षमता के आधार पर, आपकी मांगो को उचित सरकार तक पहुचाने का प्रयास, मैं निश्चित रूप से करूँगा, यह विश्वास आप रखे, पिछले समय महाराष्टर में मुख्यमंत्री के रूप में, मुझे मौका मिला, और उस समय स्वतंत्र OBC मंत्राले हमने तयार किया, और मुझे यह कहते हुए खुशी है, 2014 से लेकर, 2022 तक महाराष्टर में OBC के हितके, पुल मिलाकर 22 निरणे हुए, तरकार के 22 निरणे, उनमें से 21 निरणे मुख्यमंत्री के रूप में, मैंने लिए, आप कोई भी वहाँ पर देख सकते हैं, और लगातार, चाहे वो शिक्षा का विशे हो, चाहे नोकरियों का विशे हो, चाहे हमारे बच्चों के लिए छात्रावास का विशे हो, चाहे हमारे बच्चों को पॉरें स्कॉलर्शिप देने का विशे हो, चाहे IAS IPS का ट्रेनिंग देने का विशे हो जो जो मांगे बवन राओ जी आपने अपने अधिवेशन में की वो सारी मांगों को सरकार के माध्यम से मंजूर करके हमने उस समय उसके शासंद्रने निकाले और मैं आपको फिर एक बार याश्वस्त करना चाहता हूँ कि आधरनिया हमारे मुक्यमंत्री शिंदे जी के नेत्रुतों में जो हमारी सरकार आई है ये सरकार निश्चित रूप से OBC के हितों की रक्षा करेगी और OBC के लिए जो निर्णे आपने अप्यक्षित किये हैं वो कि मैं सरकार में आऊंगा और अगर चार मेने में ये OBC का राजनेतिक आरक्षन वापिस नहीं आया तो राजनेतिक सन्यास ले लूँगा ये कहने वाला मैं वेक्षी था और मुझे खुशी है और मैं उसका कोई क्रेडिट ने लेना चाहता सब ने मिलकर प्रयास किया लेकि कि ये OBC का राजनेतिक आरक्षन ये यहां पर वापिस आया और अभी उसमें बहुत कुछ करने की जरूत है और आने वाले दिनों में वो करके हम निश्चित रूप से दिखाएंगे और OBC समाज को नयाय मिले इसके लिए जो जो सिजे करने के आवशक्ता है वो की जाएगी मुझे इस बात की खुछी है कि वैसे तो देश के प्रधान मंत्री को कोई जाती नहीं होती वो तो सबके होते लिकिन एक सयोग है कि आज देश के प्रधान मंत्री जी भी तुवयम OBC है और OBC की समस्याओ के बारे में जानते है और जैसा कफिल पाटिल जी ने कहा पहली बा देश में 40 प्रतिशत मंत्री ये OBC समाज से आज केंदर के मंत्री मंडल में है और निश्चत रुप से मेरा विश्वा से जैसे OBC के बारे में जो सववधानिक दरजा OBC आयोक को देने की बाद थी इसको मोदी जी ने पूरा किया हमारे बच्चों को All India कोटा में डॉक्टर ब लेकिन उस मांग को भी आदरणिय मोदी जी ने पूरा किया अब All India कोटे में भी हमारे OBC बच्चे देश में डॉक्टर बन रहे हैं और आगे भी मेरा विश्वास है कि ये सारी चीजे पूरी करने का काम कि हम लोग मिलकर करेंगे फले हमारी पार्टिय अलग अलग हो लेकि से भी मेरी बात्चित हुई है अब कुछ मुख्यमंत्री जी का प्रेरोगेटी होता है तो कुछ चीजे वो भी कहेंगे और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ चाहे महाराष्टरों चाहे देशों OBC के हित में आपके नेतरुत में जो काम चल रहा है इस मंच के नेतरुत आप नाकपूर से आप जानते हैं मैं सोहम इतने सालों से नाकपूर से लगातार जीतता आया हूँ और आज राजनीती में 30 साल मुझे हुए है और इन 30 सालों में मैं इसलिए बार-बार विजय हो पाया क्योंकि जहां से मैं चुनकर आता हूँ वहां तो सारे OBC है OBC लोगो और ताकत के साथ उत्रे मैं आज के इस मोखे पर आपको इतने अश्वस्त करना चाहता हूँ हम सब आपके साथ में जो निरने आप करेंगे हमारी शमता के अनुसार हम उन निरनेों के पीछे खड़े होकर उन निरनेों को इंप्लिमेंट करने के लिए पूरी कोशिश आपने इस राष्ट्री अधिवेशन में हमें निमंत्रित किया इसलिए आपका अभार व्यक्तरता हूँ आपने मैं आपसे निवेदन किया था कि मुझे जल्दी जाना है आपने उसकी भी परमिशन मुझे दी इसलिए आपका अभार व्यक्तरते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूँ, जै ओबिसी जै ओबिसी जै ओबिसी